तो हेलो दोस्तों, मैं हूं अवनीश और आप देख रहे हो सुपर स्टॉक एडवाइज़र। दोस्तों बात करेंगे इस वीडियो में mahindra lifespaces limited के बारे में। 6.5% की गिरावट हम लोगों को देखने के लिए मिल रही है यहाँ पे, और इस गिरावट का कारण भी जो है पब्लिकली बहुत जो है खुल चुका है और इसमें कोई छुपा हुआ बात नहीं है कि इसमें गिरावट क्यों हो रही है। तो चलिए मैं आप लोगों को दिखाता हूँ। हो सकता है आप लोगों को इसमें से पता ना हो, लेकिन आप लोग थोड़ा भी अगर सर्च करोगे मनी कंट्रोल पे या फिर कहीं पे भी तो आपको इसके गिरावट का कारण पता चल जाएगा। अरविंद सुब्रमण्यम जो है ये mahindra lifespaces के एमडी और सीईओ के पद से जो है ये इस्तीफा दे दिए हैं। तो इसी वजह से यहाँ पे गिरावट हो रही है, क्योंकि बहुत सारे इन्वेस्टर जो होते हैं ना, उनके मैनेजमेंट जो होता है ना, उनके ही भरोसे पे जो है ट्रेड करते हैं। उनको जैसे फंडामेंटल जो भी एनालिसिस आप लोग करते हैं ना, तो उसमें मैनेजमेंट कैसा है उसको भी देखना बहुत ज़रूरी होता है, क्योंकि मैनेजमेंट अगर अच्छा होता है तो कंपनी को ज़्यादा ग्रो कर पाएगा, ठीक है ना। अगर वो अच्छा मैनेजमेंट नहीं है तो अच्छा डिसीजन नहीं ले सकता है कंपनी के बारे में, तो वो जो है कंपनी को ग्रो नहीं कर सकता। तो बहुत सारे लोग जो है ये मैनेजमेंट देख के भी खरीदारी किए होंगे और इसमें इन्वेस्ट लंबे टाइम फ्रेम के लिए करके रखे होंगे, लेकिन ये जब इस्तीफा दे रहे हैं ना, तो इस वजह से जो है गिरावट आ रही है शेयर में। और इसके बाद देखेंगे महिंद्रा समूह के वरिष्ठ प्रबंधकीय कर्मी जो है वो अमित कुमार सिन्हा जी इनके जगह जो है सीईओ और एमडी के तौर पे नियुक्त जो है किए गए हैं। तो मतलब यहाँ पे और वो जो है मतलब 22 मई 2023 से, ठीक है ना, पदभार संभालेंगे। तो ठीक है, आप लोग देख सकते हो। और इसी वजह से इसमें गिरावट देखने के लिए मिली है। पूरी न्यूज यहाँ पे आप लोगों को दिख जाएगी नीचे की साइड में, ठीक है ना। सुब्रमण्यम 4 साल पहले mahindra lifespaces में शामिल हुए थे और उन्होंने जुलाई 2020 में एमडी और सीईओ के रूप में पदोन्नत किया था। तो मतलब कहने का वहीं जुलाई 2020 से ये जो है इस पद पे थे और अभी जो है इन्होंने इस्तीफा दे दिया। तो यही न्यूज़ निकल के सामने आ रही है और इसी वजह से इसमें जो है गिरावट देखने के लिए मिली है। थोड़ा सा जो है इसका सेंटिमेंट डाउन हुआ है और कुछ भी नहीं हुआ है, ठीक है ना। और भी अगर आप लोग डिटेल इसका देखना चाहते हैं तो आप लोग मनी कंट्रोल पे जाके डिटेल चेक कर सकते हैं, ठीक है। अभी हम लोग देखेंगे कंपनी उतनी देखिए बहुत ज़्यादा अभी इसका फंडामेंटल कुछ स्ट्रॉन्ग है नहीं, लेकिन 12 स्ट्रेंथ, 1 वीकनेस, 4 अपॉर्चुनिटी और यहाँ पे सावधानी देखेंगे तो 1 देखने के लिए मिल रही है। ठीक ठाक कंपनी है, देखिए ना ही बहुत ज़्यादा अच्छी है ना ही ज़्यादा बुरी कंपनी है, अप ट्रेंड में है। लेकिन अभी हाल फिलहाल में देखेंगे कंपनी तो डाउन ट्रेंड में हम लोग को देखने के लिए मिल रही है। अगर इसके चार्ट में हम अपने चार्ट पर देखेंगे तो देखिए आज बहुत ज़बरदस्त तरीके से जो है सेलिंग आ रही है और ये जो सेलिंग आ रही है ये वो लोग सेल कर रहे हैं। देखिए अब छोटे टाइम फ्रेम वाले थे सेल करेंगे ही करेंगे, लेकिन वहीं जो बोला हूँ कि जो इन्वेस्टर होते हैं वो मैनेजमेंट के भरोसे पे भी अपना जो है ट्रेड जो है मतलब अपनी पोजीशन लेते हैं, अपना इन्वेस्टमेंट करते हैं। तो उनका भी होता है 2 साल, 4 साल, 5 साल, 10 साल के लिए। तो अब उनका जो हो सकता है दिक्कत हो गया है, तो इसी वजह से बड़ी सी गिरावट आ रही है। हालांकि नीचे से अच्छी खासी रिकवरी भी आई है, एक बहुत ज़्यादा जो है कैंडल बनी हुई है बड़ी सी, दोनों साइड में विक बना हुआ है। तो ठीक है, अभी ये वाला लो के नीचे जब तक नहीं जाता है तब तक तो लगभग में इसको हम लोग होल्ड कर सकते हैं। लेकिन अगर देखेंगे तो अगर इसमें एक रिट्रेसमेंट भी आता है तो नेट टू नेट अगर हम लोग देखेंगे तो अभी हम लोगों का जो व्यू रहेगा वो निगेटिव ही रहेगा, क्योंकि सारे मूविंग एवरेज के अभी ये जो नीचे ट्रेड कर रहा है और अप ट्रेंड जो इसका लॉन्ग टर्म का जो ट्रेंड है वो तो अप ट्रेंड है, लेकिन अभी शॉर्ट टर्म में देखेंगे तो ये बहुत ज़्यादा डाउन ट्रेंड में चला गया है। तो अभी थोड़ा बहुत ये प्रेशर में रहेगा, थोड़ी बहुत और इसमें गिरावट होगी और ये लगभग लगभग मेरे समझ से 100 रुपये और प्राइस इसका गिर सकता है। 250 के आसपास का इसका जो है मेन सपोर्ट बन रहा है, वहीं 270 रुपये के आसपास, और इस वाले लेवल पे एक बार आने की ये कोशिश करेगा ऐसा मुझे संभावना जो है दिख रहा है। तो ठीक है, इसको आप लोग छोटा सा अगर स्टॉप लॉस नीचे लगा के यही वाले लो का अगर आप लोग होल्ड करना चाहते हैं तो होल्ड करिए, वरना इसमें से मेरे समझ से निकलने में ही थोड़ी बहुत जो रहेगा वो भलाई रहेगा, क्योंकि यहीं पे कंसोलिडेट करके धीरे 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 नीचे आएगा, उसके बाद यहाँ से कोई अच्छा खासा मोमेंटम इसमें मिलने की संभावना है, मतलब 270 वाले प्राइस पे। तो खरीदारी भी अभी नहीं करना है, खरीदारी भी उसी लेवल पे करना है 270 रुपये के लेवल पे ही। तो इंतज़ार करिए इस लेवल का, और मेरी समझ से यहाँ तक इसमें जो है गिरावट होगी ऐसा जो है मुझे बहुत ज़्यादा जो है चांस दिख रहा है। हाँ, कहीं बड़ी सी एक ग्रीन कैंडल बड़ी सी बन जाए तो पूरा मोमेंटम जो है अप साइड में चेंज कर दे तो वो अलग बात है, लेकिन अभी का जो स्ट्रक्चर बना हुआ है वो सीधा सीधा इसका जो है सेलिंग का बना हुआ है। तो मेरे समझ से इसमें सेलिंग का जो मेरा रहेगा व्यू रहेगा, और इसमें ख़रीदारी अभी नहीं करनी है। ख़रीदारी इसमें जो है 380 रुपये के आसपास जब ब्रेक करेगा, ऊपर सस्टेन करेगा ये वाले हाई के आसपास, तभी इसमें हम लोग ख़रीदारी करेंगे। फिलहाल में तो इसमें मेरा कोई भी व्यू नहीं है खरीदारी वरीदारी करने का, केवल सेलिंग का इसमें हम लोगों का व्यू रहेगा। हाँ, इसमें जब नीचे आएगा, नीचे से जब ऊपर ब्रेक करेगा तब हम लोगों का उसमें जो रहेगा 500 रुपये के आसपास का टारगेट रहेगा। तो ठीक है, देख लीजिएगा। वीडियो अगर पसंद आई है तो प्लीज़ को करके आप लोग लाइक कर दीजिएगा। अगर आप लोगों को ऑप्शन ट्रेडिंग करना है या स्विंग ट्रेडिंग करना है स्टॉक्स में तो भी उसका लिंक मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन में, आप लोग ज्वाइन कर लीजिएगा। फ्री ग्रुप के भी लिंक है डिस्क्रिप्शन में, और कई सारे डीमेट अकाउंट के भी लिंक है, आप अगर ओपन करना चाहते हैं तो ओपन कर सकते हैं, जिससे आपको प्राइवेट ग्रुप में फ्री में एंट्री मिल जाएगी। तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद। प्लीज़ करके वीडियो को लाइक जरूर करिएगा।